Welcome welcome in education news only YouTube channel. Baba MP education news only YouTube channel में एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे jee mains 2024 अप्रैल अटेम्प्ट के बारे में। अप्रैल में जो आपकी एग्ज़ाम हो चुकी है jee mains की, तो कितने स्कोर पे आपका नीट निकल जाएगा, हम यहाँ पर कट ऑफ के बारे में एनालिसिस करने वाले हैं। तो आज 16 अप्रैल है और पूरा एनालिसिस इस वीडियो में होने वाला है। तो अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपकी jee mains के रिलेटेड हर प्रकार की इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचाई जाती है। तो हम शिफ्ट वाइज भी बात करेंगे, आपने जिस शिफ्ट में भी एग्ज़ाम दिया है कि कौन सी शिफ्ट का लेवल कैसा था, कौन से शिफ्ट में कितने मार्क्स पे जो है आप बिल्कुल सेफ हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आए थे। तो टोटल जो डिस्कशन है वो शिफ्ट वाइज होगी, साथ ही साथ मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल के बारे में भी बात करेंगे और इस बार परसेंटाइल के आधार पर कितना जो है आप क्वालिफाई कर जाएंगे और आपकी नीट निकल जाएगी। तो पूरी डिस्कशन इस वीडियो में होने वाली है। चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी अपडेट्स आपसे मिस ना हो सके। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ। बहुत सारे लोग आपको बता रहे हैं कि इसकी कट ऑफ कम जाएगी, लेकिन देखिए इस बार सीट बिल्कुल बड़ी नहीं है, तो कट ऑफ तो आप कंफर्म मान के चलिए इसकी हाई जाएगी। लेकिन जिनको रिजर्वेशन है उनकी तो बल्ले बल्ले हैं, जिनको रिजर्वेशन नहीं है उनका तो समझो खेल खराब ही है। तो कट ऑफ बढ़ेगी ये बात कंफर्म है। तो अब अपन फ्रेंड्स बात करते हैं थोड़ी सी शिफ्ट वाइज को लेकर। देखिए 4 अप्रैल से लगाकर हमारी एग्ज़ाम 9 अप्रैल तक चली है। तो फर्स्ट अपन बात करते हैं 4 अप्रैल की शिफ्टों के बारे में। तो 4 अप्रैल के अंदर हमारा first shift and second shift. तो फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर का लेवल था वो मॉडरेट लेवल था और सेकंड का भी मॉडरेट लेवल ही था। लेकिन फर्स्ट शिफ्ट में जो मैथमेटिक्स थी वो हार्ड देखने को मिली थी, क्योंकि ऐसे जो jee mains पेपर होते हैं उनमें मैथ सबसे हार्ड होता है, फिर उससे थोड़ा कम हार्ड फिजिक्स और सबसे ज़्यादा इजी जो है केमिस्ट्री को माना जाता है। तो इसमें आपका सेफ स्कोर कितना रहना चाहिए, तो ये you are category का कट ऑफ है, बाकी वाला रिजर्वेशन है तो उनका तो मैं बाद में बता दूंगा, उनको भी वीडियो देखना चाहिए पूरा। लास्ट में हम परसेंटाइल के आधार पर बात करेंगे। तो परसेंटाइल के बेस पर अपन बात करने वाले हैं, डिस्कस कर, डिस्कशन करने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो इनके लिए 107 जो है एक सेफ स्कोर रहेगा फर्स्ट शिफ्ट के लिए, और सेकेंड शिफ्ट थोड़ी सी क्या थी, ज़्यादा इजी थी, तो यहाँ पर स्कोर जो है 116 तक जा सकता है। तो ये आप देख सकते हैं 4 अप्रैल के शिफ्ट का एनालिसिस और एक सेफ स्कोर।
अब फ्रेंड्स अपन बात करने वाले हैं पाँच अप्रैल की एनालिसिस के बारे में। फाइव अप्रैल का जो फर्स्ट शिफ्ट था एंड सेकेंड शिफ्ट था, तो फर्स्ट शिफ्ट का जो पेपर का लेवल था फ्रेंड्स वो मॉडरेट टू हार्ड लेवल था, यानी इसको अपन हार्ड ही मान रहे हैं। तो यहाँ स्कोर इतना नहीं हो रहा जितना अपन मान रहे हैं। और इसका जो सेकेंड शिफ्ट था उसका पेपर का लेवल मॉडरेट लेवल था। तो यहाँ पर कितना cut off बैठ रहा है, देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट शिफ्ट है उसका cut off 106 के करीब जा रहा है, यानी 106 पे जो है आप बिल्कुल सेफ है। एंड सेकेंड शिफ्ट का जो cut off है वो 112 मार्क्स पे जा सकता है। तो आप देख लीजिए आपकी cut off अगर क्वालिफाई हो रही है तो अच्छी बात है। और देखिए एक्सपेक्टेड चीज़ें तो आप नेगेटिव ना हो, इससे कम भी जा सकती है, लेकिन देखिए दिन ब दिन कंपटीशन बढ़ रहा है, बच्चे बहुत शानदार तरीके से पढ़ रहे हैं और स्कोर कर रहे हैं। तो मैं उन्हीं के आधार पर बता रहा हूँ, स्टूडेंट का मैंने रिव्यू लिया था, उन्हीं सब चीज़ों को एनालिसिस करने के बाद ही जो है मैं आपको यहाँ पर cut off डिस्कशन कर रहा हूँ। अब अपन बात करेंगे सिक्स अप्रैल के बारे में। देखिए छः अप्रैल के अंदर first shift and second shift, इन दोनों का ही लेवल मॉडरेट लेवल माना जा रहा है, लेकिन कुछ हार्डनेस यहाँ पर देखी गई है। तो cut off कितना बैठ रहा है, और देखिए हर शिफ्ट का जो एनालिसिस है वो हर शिफ्ट के बच्चों ने जो रिव्यू दिया है उसके अकॉर्डिंग ही बता रहा हूँ मैं। तो इसके लिए यहाँ पर सेफ स्कोर वन वन ट्वेल्व के आधार पर या इसके आसपास प्लस माइनस टू आप मान सकते हैं। और सेकंड शिफ्ट का जो cut off है वो वन ज़ीरो सिक्स पे जा सकता है। तो ये अब बात हो रही है सिक्स अप्रैल के बारे में, तो आप देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स अपन बात कर रहे हैं आठ अप्रैल के बारे में। देखिए आठ अप्रैल के अंदर first shift and second shift, तो इसका जो फर्स्ट शिफ्ट था वो सबसे ज़्यादा हार्डनेस था, यानी इतनी सारी एग्ज़ाम में आठ अप्रैल वाली शिफ्ट जो है सबसे ज़्यादा हार्ड देखने को मिली थी। और सेकेंड शिफ्ट भी मॉडरेट टू हार्ड थी। तो यहाँ पर cut off थोड़ा कम जाएगा, लगभग 98 के आसपास cut off इसका और इसका 96 के आसपास cut off. तो मैं आपको बस एक सेफ स्कोर बता रहा हूँ क्योंकि थोड़ी बहुत हार्डनेस देखी जाती है और स्टूडेंट्स के द्वारा जो वोट और पोल को यहाँ पर लगाया गया था उसी को हम बेस मान रहे हैं। अब सबसे लास्ट में बात करते हैं नाइन अप्रैल के बारे में। तो नाइन अप्रैल के अंदर वही अपना first shift and second shift, दोनों का ही लेवल मॉडरेट लेवल बताया जा रहा है, मॉडरेट टू हाई लेवल। तो इनका cut off 97 के आसपास और सेकंड शिफ्ट का cut off 98 के आसपास cut off बैठ सकता है।
तो ये तो हमने शिफ्ट वाइज बात की है, अब अपन बात करते हैं परसेंटाइल के बेस पर। देखिए वही चीज़ बताऊंगा वापस मैं कि दो ढाई लाख के करीब बच्चे हैं और सीट कम है तो cut off हाई जाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेशन हम लास्ट ईयर का cut off भी यहाँ पर इंक्लूड करेंगे। देखिए जनरल कैटेगरी की मैं बात करूँ तो 2023 में एंड 2024 में देखिए लास्ट ईयर cut off था 90.77। अब इस बार जो है प्लस टू परसेंटाइल इंक्रीज होगा, मुझे ऐसा लग रहा है होगा, मतलब 92 परसेंटाइल के आसपास cut off बन सकता है। अभी आप इसमें माने या ना माने वो आपका एक अपना पर्सनल चॉइस है। तो ये cut off बैठने वाला है फ्रेंड्स। नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के बारे में। तो लास्ट जो cut off था वो 75.62 परसेंटाइल था, इस बार 78 परसेंटाइल तक जा सकता है ये। नेक्स्ट कैटेगरी का बात करें ओबीसी कैंडिडेट्स के बारे में तो लास्ट ईयर cut off 73.61 percentile था एंड इस बार जो है 75 परसेंटाइल के आधार पर जा सकता है। एससी की बात की जाए फ्रेंड्स तो लास्ट ईयर cut off 51.97 था, इस बार 54 परसेंटाइल के आसपास cut off जा सकता है। एंड एसटी की बात की जाए तो 37.23 के आसपास cut off था लास्ट ईयर का 2023 एंड 2024। इस बार cut off 39 परसेंट तक जा सकता है और पीडब्ल्यूडी का एक परसेंटाइल के आधार पर रहेगा, जो कि कोई भी कर लेता है, इनको बड़ा फ़ायदा है। तो अब हम रिजल्ट के बारे में थोड़ी बात करते हैं। फ्रेंड्स, आपका रिजल्ट आने में कम से कम जो है 45 डेज़ तो लगते ही हैं, या इससे थोड़ा कम भी टाइम लग सकता है। अप्रोक्स इलेक्शन के मोड से लगता है कि मई के अंदर रिजल्ट आ सकता है। अब ये आ सकता बोल रहा हूँ मैं, आएगा आएगा ये कंफर्म नहीं है, क्योंकि जो न्यूज़ और अपडेट मिलती है उसी के बेस पर बता रहा है। लास्ट ईयर में जो cut off आया था और लास्ट ईयर में जो रिजल्ट की टाइमिंग थी वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें।